Hello everyone, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि हमेशा की तरह आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, है ना? तो इसी तरीके से पढ़ाई को बरकरार रखिए हमारे साथ साथ, ठीक है? और क्या करते हैं, चलो आज एक नया चैप्टर शुरू करते हैं, ठीक है? तो चैप्टर का नाम क्या है? प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, ठीक? तो बच्चा लोग, मैं हूं विजयता, आपकी biology टीचर, और हम इसी चैप्टर के बारे में अब कुछ दिन तक लगातार चर्चा करने जा रहे हैं, ठीक है? चलो फिर क्या बोले कि हमने अब तक क्या पढ़ा था, बताओ मुझे क्या पढ़ा था हमने अब तक। अगर हम बात करते हैं तो भाई हमने क्या पढ़ा था अब तक, हम बात कर रहे थे अभी तक पादपों के बारे में, ठीक है? हमने बात करी थी भाई जो पादप होते हैं, उनमें जो ऊतक हैं, ठीक है, उनके क्या है, प्रकार हैं, ठीक है, और उनके वजह से जो संरचना बन रही है, जो कार्य हो रहे हैं, उन सब चीजों के बारे में हमने अब तक बात करी थी अपने लास्ट चैप्टर में, ठीक है? तो इस चैप्टर में क्या करना है भाई, इस चैप्टर में भी हमको ऊतक के बारे में ही बात करनी है, यानी कि टिश्यूज के बारे में बात करनी है, लेकिन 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 यहाँ पर पादप के बारे में बात नहीं हो रही है। चलो भाई फटाफट से देख लेते हैं कि हमको क्या बात करनी है। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले भाई ऊतक की, कि ऊतक क्या होता है, ठीक है? फिर प्राणी ऊतक की बात करेंगे, उसके बाद उपकला ऊतक आ गया, सरल उपकला ऊतक आ गया है, फिर शल्की उपकला ऊतक आ गया है, उसके बाद घनाकार आ जाएगा, ठीक है, फिर स्तंभाकार, ठीक है। तो ये कुछ तरीके के ऊतक हैं जिनके बारे में आज इस क्लास में हम क्या करेंगे, बहुत सारी चर्चा करने वाले हैं। आज इसको हम क्या बनाने वाले हैं, विधानसभा, लोकसभा, सब कुछ बनाने वाले हैं आज हम यहाँ पे, ठीक है। तो भाई इसको बिल्कुल मिस नहीं करना है, क्योंकि ऊतकों के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि ये सभी के सभी क्या है भाई, हमारे शरीर में मौजूद होते हैं, ठीक है। तो भाई मालूम होना चाहिए इन सब चीजों के बारे में। चलो फिर फटाफट से इसको हम आगे बढ़ा देते हैं। तो अगर हम ऊतक की बात करते हैं कि बेसिकली ऊतक क्या होता है, तो भाई ऊतक क्या है, ऊतक यानी टिश्यू। किसी जीव के शरीर में कोशिकाओं का जो समूह होता है, ठीक है, किसी जीव के शरीर में कोशिकाओं का जो समूह होता है और जिनकी उत्पत्ति क्या होती है, एक समान होती है, ठीक है, जिनकी उत्पत्ति एक समान हो तथा वह एक विशेष कार्य करते हो, ठीक है, वो क्या कहलाते हैं, ऊतक कहलाते हैं, ठीक है। क्या कहलाए वो, ऊतक कहलाए। अब अधिकांशतः ऊतकों का आकार एवं आकृति एक समान होता है, ठीक है। अगर हम किसी पर्टिकुलर अंग की बात करते हैं तो उस अंग में क्या है, जितने भी ऊतक होंगे वो सब क्या होंगे, एक समान होंगे और एक प्रकार होंगे, ठीक है। लेकिन क्या होता है, कभी कभी कुछ ऊतकों के आकार और आकृति में क्या होता है, असमानता पाई जाती है। हो सकता है कि किसी वजह से या मतलब कुछ भी रीजन हो सकता है कि उनमें क्या है, असमानता आ जाती है। लेकिन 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 यहाँ पर उनमें असमानता होने के बाद भी क्या है कि वहां पर उनकी जो उत्पत्ति है, ठीक है, और उनका जो कार्य है समान ही होता है, ठीक है। जो उनकी उत्पत्ति है और जो उनका कार्य है वो क्या है, समान ही होता है, ठीक।
चलो ठीक है, यहां तक हम एग्री कर जाते हैं। एग्री कर रहे हो यहाँ तक? हाँ चलो, ये देखो ऊतक कैसे होते हैं। देखो ये क्या है, हमारे सिंगल सेल है, ये मिलके क्या बनाया, देखो ऊतक बनाया, ऊतक से अंग बना, अंग से हमारा शरीर बना। ठीक है, फिर से देख लो, चाहे इसको एक बार देखना चाहो तो। ऊतक है, सी सेल है, ठीक है, सेल से क्या बना, देखो ऊतक बनेगा, ऊतक बना, ऊतक से क्या बना, अंग बना, अंग से क्या बना, अंग तंत्र, और अंग तंत्र से हमारा शरीर बन गया। तो बेसिकली यहाँ पर ये होता है। ठीक है, चलो एक बार इसको ऐसे समझो कि मैं चलो समझाती हूँ। ठीक है, क्या देखेंगे कि हमने क्या बोला, ये एक सेल है, ठीक है, यानी कि ये एक कोशिका है, ठीक है, ये एक कोशिका है। जब यहाँ पर खूब सारी कोशिकाएं आपस में मिल जाती हैं और एक संगठन बना लेती हैं, तो ये कोशिकाएं क्या बनाती हैं, ये कोशिकाएं एक साथ जब मिल जाती हैं क्या बनाती हैं, ये ऊतक बनाती हैं, यानी कि टिश्यूज बनाती हैं। ठीक है, अब ये जो खूब सारे टिश्यूज मिलकर संगठन बना लेंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, तो ये क्या बना लेंगे भाई, ये कोई सा अंग बना लेंगे। ठीक है, अंग यानी कि जो ऑर्गन होते हैं। अब ये हमारा हृदय भी हो सकता है, ठीक है, इस तरीके से हमारा हृदय हो गया है ये, ठीक है, और क्या हो सकता है, हमारा आमाशय भी हो सकता है, ठीक है, आमाशय हो सकता है, हमारी किडनी हो सकती है इस तरीके से, ठीक, किडनी हो गई, और एक्सेट्रा एक्सेट्रा जितने भी हैं हमारे अंग। अब ये जो सारे अंग जब सम्मिलित होते हैं, एक साथ इकट्ठा होते हैं, तो क्या बनाते हैं, अंग तंत्र बनाते हैं। ठीक है, क्या बनाया इन्होंने, अंग तंत्र बनाया। जैसे कि श्वसन तंत्र हो गया, पाचन तंत्र हो गया, जनन तंत्र हो गया, तो ये सारे क्या तंत्र है। और ये सारे तंत्र मिलके क्या बनाते हैं, ये सारे तंत्र मिलके शरीर बनाते हैं। ठीक है, यानी कि ह्यूमन बॉडी बनाते हैं। ठीक है, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है? फटाफट से थम्स अप दिखा के मुझे बता दो कि हाँ मैम इतनी बात हमें समझ में आ गई है। बताओ जल्दी से, ताकि हम क्लास को फिर आगे बढ़ा सके। ठीक है, मैं देखो हमेशा समझाती हूँ, बातों पे ज्यादा ध्यान मत दो, पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा। अब आप लोग के एग्जाम्स नजदीक आने वाले हैं, यहाँ पे समझना एक एक चीज को बहुत जरूरी है। ठीक है, यकीन मानो दोस्ती दोस्ती कुछ काम नहीं आएगी आगे, सिर्फ और सिर्फ काम आएगी आपकी पढ़ाई। अगर आपकी पढ़ाई अच्छी है, आप अच्छी जॉब पे लग जाओगे, हजार दोस्त आपको मिलेंगे, हजार दोस्त जो आपके साथ रहना चाहेंगे। लेकिन वही अगर आपकी पढ़ाई अच्छी नहीं है, तो आपके जो दोस्तों के घर वाले होंगे ना, वो भी कहेंगे कि इससे दूर हट जाओ, कि ये पढ़ने लिखने में बेकार है, तुम्हें भी खराब कर देगा। एज वेल एज क्या होगा कि भाई आपको कहीं नौकरी ढंग की नहीं मिलेगी, नौकरी ढंग की नहीं मिलेगी तो दोस्त नहीं बनेंगे भाई, दोस्त नहीं होगे तो जिंदगी भी तो अच्छी नहीं होगी। तो अल्टीमेटली आपका गोल क्या है, आपका गोल है भाई कि पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, उसके बाद हर एक चीज आपको मिल जाती है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो एक और चीज समझते हैं यहाँ पर।
यहाँ पर एक और चीज समझते हैं कि भाई हम क्या बात कर रहे हैं, जब हमने ऊतक की बात कर ही ली है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे समझ लो कि जब हम क्या बात कर रहे हैं, ऊतक की बात कर रहे हैं ना। ये लो जी, ऊतक यानी कि क्या हो गया है ये टिश्यू। तो मैंने बोला कि अभी तक हमने क्या बात करी है, अभी तक हमने पादपों के बारे में बात करी थी। जो पादप होते हैं, पादप ऊतकों के बारे में हमने बहुत सारी बातें करी थी अपनी लास्ट लेक्चर में, ठीक है। लेक्चर मतलब लास्ट जो चैप्टर था हमारा, उसमें हमने पादपों के बारे में बात करी थी, पादप ऊतकों के बारे में, ठीक है। यहाँ पर अब बात यह है कि भाई पादप जो होते, ऊतक जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, ये जान लो। क्या है ये ऊतक? दो प्रकार के हैं, ठीक है। पहला तो हमने बात कर ली थी, क्या बात कर ली थी पहले हमने भाई पादप ऊतक के बारे में। दूसरे प्रकार का क्या हो गया ये हो गया प्राणी ऊतक, ठीक है। क्या हो गया ये? प्राणी ऊतक, ठीक है। प्राणी ऊतक बोल दो, जंतु ऊतक बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये क्या हो गया? प्राणी ऊतक, ठीक है। अब ये जो प्राणी ऊतक है, इस चैप्टर में हमें यहीं से शुरुआत करनी है, हमें यहीं से पढ़ना है। सब कुछ जो पढ़ेंगे हम प्राणी ऊतकों के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर हो गई है ना? जो कुछ भी पढ़ेंगे वो हम यही पढ़ेंगे, क्योंकि ये तो ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं, बहुत सारी बातें कर चुके हैं इसके बारे में। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं, ये सब तो हमें पढ़ना है, ठीक है। चलो ये देख लिया हमने, ये भी देख लिया। अब फाइनली आ गए हैं हम किसके ऊपर? प्राणी ऊतक के ऊपर, यानी कि जिसको हम क्या कहते हैं, एनिमल टिश्यू कहते हैं। तो भाई अगर मैं इसकी बात करूं, प्राणी ऊतक क्या होता है ये, यानी कि ये ऊतक कहाँ पाया जाता है? अगर मैं प्राणी ऊतक की बात करती हूँ तो ये कहाँ पाया जा रहा है? प्राणी में पाए जाने वाले ऊतक को क्या कहते हैं? प्राणी ऊतक कहते हैं। बहुत सिंपल एंड स्वीट सी बात है कि क्या है, जो प्राणी में ऊतक पाए जाते हैं, ऊतक पाए जाते हैं, ठीक है। जो प्राणी में ऊतक पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्राणी ऊतक कहलाते हैं, ठीक है, यानी कि एनिमल टिश्यूज कहलाते हैं। करेक्ट। चलो इतना समझ गए। अब ये जो होते हैं प्राणी ऊतक बोलो, जंतु ऊतक बोलो, कुछ भी बोल लो, या एनिमल टिश्यू बोलो, ये क्या होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। अगर यहाँ देखा जाए तो ये क्या है? चार प्रकार, चार प्रकार के होते हैं ये, ठीक है। चलो आओ फटाफट से देख लेते हैं भाई कौन कौन से चार प्रकार हैं इसके। बताओ जल्दी जल्दी कमेंट्स में बताओ, कौन बता सकता है कि इसके चार प्रकार कौन से हैं? कौन कौन बता सकता है बताइए, कौन कौन बता सकता है कि चार कौन कौन से इसके प्रकार हैं? चलो फिर मैं ही बता देती हूँ। पहला हमारे पास आता है उपकला ऊतक, ठीक है, उपकला ऊतक आ गया है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, एपिथेलियल टिश्यू बोला। चलो ठीक है। दूसरा क्या आ जाता है हमारे पास, दूसरा हमारे पास आ जाता है भाई संयोजी, संयोजी ऊतक, जिसको हम क्या बोलते हैं, कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, पेशी ऊतक आता है उसके बाद, ठीक, क्या आ गया, पेशी ऊतक, इसको क्या बोलते हैं हम, मसल, मसल टिश्यू, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास आता है तंत्रिका ऊतक, ठीक है। क्या आया हमारे पास, तंत्रिका ऊतक, तंत्रिका ऊतक, जिसको हमने क्या बोला, नर्वस टिश्यू, ठीक है, नर्वस टिश्यू बोला हमने। तो ये चार प्रकार के क्या है हमारे पास प्राणी ऊतक, ठीक है, यानी कि एनिमल टिश्यूज, ये चार तरीके के हमारे पास आ गए, ठीक है। चलो अगर मैं यहाँ पर बोलूं कि अगर मैं इनका काम की बात बोलूं, ठीक है, इसके बारे में कि भाई ये काम क्या करते हैं, तो यहाँ पर ये जो एपिथेलियल टिश्यू है, यानी कि क्या है, ये उपकला ऊतक जो है, यहाँ पर ये जो उपकला ऊतक है, यहाँ ये किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा मैं कहूँ तो भाई मैं कहूंगी सुरक्षा के लिए, ठीक है। ये कहाँ मौजूद होता है, हमारी त्वचा में मौजूद होता है, स्किन में, सबसे बाहरी लेयर में। तो हम इसका एग्जाम्पल क्या दे सकते हैं, त्वचा, ठीक है। फिर संयोजी ऊतक, अगर मैं संयोजी की बात करूं तो संयोजन मतलब किसी चीज को जोड़ना, देखो नाम से बता रहा ना, कनेक्टिव, किसी चीज को कनेक्ट करना, जोड़ना। तो ये बेसिकली संयोजी ऊतक क्या काम करता है, ये अंगों को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। ये क्या करता है, जो अंग होते हैं अंगों को जोड़ने का काम करता है, ठीक है, जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो ये वो वाले टिश्यूज हैं जो क्या कर रहे हैं, ऑर्गन्स को या अंगों को क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, कनेक्ट कराते हैं आपस में। फिर पेशी, देखो नाम से बता रहा है ये पेशी यानी कि मसल, वो टिश्यूज, वो ऊतक के जो किसमें मौजूद होते हैं भाई, मसल्स में, पेशी में होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये शरीर का ढांचा बनाते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, ये शरीर का ढांचा बनाते हैं और एज वेल एज क्या करते हैं, गति प्रदान करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, गति प्रदान करते हैं, ठीक है, मसल्स, ठीक है ना। चलो ओके, यहां तक क्लियर है, है ना। अब अगर बात आती है भाई तंत्रिका ऊतक की, तो ये ढांचा तो बनाता है क्योंकि हमारे शरीर में क्या है, बहुत सारा जाल सा बिछा हुआ है नर्व्स का, है ना, तंत्रिकाओं का जाल है हमारे शरीर में, तो ढांचा तो बनाया इसने, ठीक है। तो ये भी क्या कर रहा है, ढांचा तो बना रहा है, ढांचा बनाता है ये या बनाती है, ठीक है। इसके साथ साथ क्या करती है ये, सूचना जो होती है, ठीक है, जो सूचना होती है वो क्या करती है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती है, स्थान तक ले जाती है। ठीक है, क्या कर रही है ये, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा रही है। कोई भी सूचना कि सपोज मेरे यहाँ पे किसी ने नोच दिया, तो क्या वो तुरंत यहाँ नोचा तो कैसे पता चला भाई नोचा तो यहाँ पर है ना, यहाँ कैसे पता चला, और फटा यहाँ से पता चला तो मेरा हाथ एकदम ऐसे ऐसे कैसे हुआ। या कभी कभी क्या होता है कि खाना बनाते हुए देखा कभी तवे पे मम्मी का हाथ लग जाता है, या कभी कभी हमारा ही गरम गरम किसी चीज पे हाथ लग जाता है, तो अगर टच करते हैं तो एकदम पीछे ऐसे करते हैं, क्यों करते हैं, ये जला तो यहाँ पर है ना, है ना, तो तुरंत एकदम अपने हाथ पीछे कैसे किया, तो वो जो यहाँ से मैसेज यहाँ पहुंचा है तो इसने बोला है कि हाथ पीछे करो। ठीक है, सोचो ऐसे काम होता है ये, ठीक है ना। चलो तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये चीजें आपको क्लियर हो जानी चाहिए, यहाँ पे कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए वरना मार लगेगी। ठीक है, और वैसे भी भाई Doubtnut में पढ़ रहे हो तो डाउट तो वैसे भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आ जाता है भाई जंतु ऊतक। ठीक है, ये जंतु ऊतक या प्राणी ऊतक, ठीक है, एक ही चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अगर मैं लिखने की बात करूँ तो क्या लिखूंगी भाई कि कोशिका की जो संरचना है उसके कार्य के अनुसार होती है। ठीक है, कोशिका की जो संरचना होती है वो अपने कार्य के अनुसार क्या करती है, बदल जाती है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, यहाँ लिखूंगी मैं कोशिका की संरचना उसके कार्य के अनुसार बदलती है, बदलती रहती है। ठीक है, बदलती रहती है। ठीक है, इस प्रकार से क्या होता है, जब ये बदलती रहती है तो क्या होता है, इस प्रकार से ऊतक अलग अलग बन जाते हैं। ठीक है, इसीलिए या फिर इस प्रकार बोल दो या इसीलिए बोल दो, जो ऊतक होते हैं वो क्या होते हैं, अलग अलग बनते हैं, अलग अलग बनते हैं। ठीक है, तो अगर जब ये अलग अलग बन रहे हैं तो कैसे बन रहे हैं, ये बन रहे हैं चार प्रकार के। ठीक है, कैसे, चार प्रकार के, चलो लिख लेते हैं, चार प्रकार के। ठीक है, देखें फटाफट से कौन से हैं चार प्रकार, बताओ मुझे, देखना है।
चलो देख लेते हैं। तो चार प्रकार के अगर बनेंगे तो हमने ऑलरेडी अभी इतना सारा डिस्कशन कर लिया है इनके बारे में, ठीक है। कि पहला हमने क्या बोला, उपकला बोला, उपकला ऊतक, ठीक है, वही है जो लास्ट पेज में लिखा हमने। दूसरा क्या था, संयोजी, ठीक है, क्या था, संयोजी ऊतक। दूसरा क्या था, नहीं तीसरा पेशी, पेशी ऊतक, ठीक है। और लास्ट में क्या था हमारा, तंत्रिका ऊतक, ठीक है। तो ये क्या है भाई, ये जो अलग अलग क्या थी कोशिका की संरचना के हिसाब से जो ऊतक बने थे वो चार प्रकार के बने थे, और वो ये रहे आपके चार प्रकार, ठीक है। ये क्या रहे आपके चार प्रकार, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको है ना, तो यहाँ पे बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले अब किसकी बात करते हैं हम, सबसे पहले हम इस उपकला के बारे में बात करते हैं, ठीक है। चलो आ गया हमारा उपकला ऊतक यानी कि एपिथेलियल टिश्यू, ठीक। अब अगर मैं उपकला ऊतक की बात करती हूँ तो सवाल आएगा कि भाई ये कहाँ पाए जाते हैं, ठीक। सवाल आता है कि ये कहाँ पाए जाते हैं, तो क्या होता है, किसी भी अंग के, कोई भी अंग है उसकी जो बाहरी सतह होती है यानी कि जो बाहर के वातावरण में उसकी वो लेयर आ रही है, और दूसरी उसके बिल्कुल नीचे यानी कि शरीर के अंदर की तरफ, ठीक है। तो कहाँ होती है, बाहर की भी होती है और भीतरी तरफ भी होती है, ये जो होती है उपकला, ठीक। चलो इसको समझाते हैं कि हम कह सकते हैं कि भाई यहाँ क्या, ये कहाँ मौजूद है, ये है देह भित्ति जो होती है, देह मतलब शरीर, ठीक है। कहाँ है ये देह भित्ति, जो देह भित्ति होती है ये क्या करती है, देह भित्ति में उपस्थित होता है, ठीक है, उपस्थित होता है। कहाँ है ये, देह भित्ति में उपस्थित होता है, ठीक है। देखो कैसे समझो कि अगर मैं ये आमाशय बनाती हूँ, ये क्या है, आमाशय, ठीक है। तो ये जो आमाशय है तो यहाँ पर ये जो उपकला है कहाँ मिलेगी आपको, एक तो इसकी जो बाहरी सतह है यहाँ मिलेगी, ठीक है, एक परत तो ये हो गई है, और मैंने कहा एक भीतर भी होती है यानी कि इसके अंदर, ये तो बाहर के वातावरण में हो गई और ये इसके अंदर की तरफ हो गई है, ठीक है। तो ये कहाँ दोनों तरफ मौजूद है अगर हम आमाशय की बात करते हैं, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर आपको कि भाई ये उपकला कहाँ है, ये देह भित्ति में उपस्थित होता है, बाहर की तरफ भी और अंदर की तरफ भी। क्लियर इतना? चलो ठीक है।
समझ गए हैं, समझदार बच्चे हैं। चलो यहाँ पे क्या होता है, बाहर जो एक आवरण की तरह काम करता है, ठीक है, बाहर की तरफ होता है तो ये आवरण की बात करता है। तो पहला पॉइंट तो ये हुआ हमारा, ठीक। अगर मैं दूसरे पॉइंट की बात करती हूँ तो दूसरा कौन सा पॉइंट हो जाएगा कि जो अंतः कोशिका द्रव्य होता है ना, क्या होता है, अंतः कोशिका द्रव्य, ठीक है, या जिसको हमने क्या बोला, इनर सेल्यूलर मैट्रिक्स। ये जो होता है इसके क्या, इसके माध्यम से, ठीक है, इसके माध्यम से क्या होता है, इसके माध्यम से ये क्या है, अंगों से जुड़ा हुआ होता है, अंगों से जुड़ा होता है, ठीक है, इसके माध्यम से क्या है, अंगों से जुड़ा हुआ होता है, ठीक। अब यहाँ पर हमने बोला कि भैया ये बाहर भी होता है और अंदर भी होता है, और इसके माध्यम से क्या है, ये अंगों से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो इस आधार पे कि कितनी परत है, इस आधार पे कि कितनी परत, कितनी परत बोल दो या फिर संख्या बोल दो, कितनी परत या संख्या के आधार पर क्या होता है, आधार पर ये दो तरीके के होते हैं, आधार पर ये दो तरीके के होते हैं, ठीक है। चलो देख लेते हैं कौन से हैं। आधार पर दो प्रकार, ऐसे लिख देती हूँ, दो प्रकार के होते हैं ये, ठीक। एक ये रहा और एक इधर लिख देते हैं, ऐसे लिख देते हैं। तो पहला कौन सा हो गया, सरल उपकला, सरल उपकला ऊतक, ठीक है, पहला ये हो गया हमारे पास। और दूसरा क्या हुआ, दूसरा हमारे पास हुआ संयुक्त उपकला ऊतक, ठीक है, दूसरा हो गया ये और पहला हो गया ये, ठीक है। तो दो हो गए हमारे पास। अब जो सरल उपकला ऊतक है इसको क्या बोलते हैं हम, क्या बोलेंगे, सिंपल एपिथेलियल टिश्यू बोलेंगे इसको। इसको क्या बोलेंगे हम, सिंपल एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है, इसको ये बोला हमने। फिर संयुक्त को क्या बोलेंगे हम, कॉम्प्लेक्स एपिथेलियल टिश्यू के नाम से जानेंगे इसको। क्या जानेंगे, कॉम्प्लेक्स एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया, ठीक, ये दोनों चीजें हो गई। चलो इतना समझ गए। अब यहाँ पर क्या होता है भाई, अगर मैं सिंपल की बात करूं तो सिर्फ एक परत होती है। यहाँ पर क्या होती है, एक परत, ठीक है। इसमें क्या होती है, एक परत होती है। वहीं इसकी बात करूं तो इसमें क्या होती है, एक से अधिक, एक से अधिक या ज्यादा बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ क्या हो गई, एक से अधिक हो गई, ठीक है, या ज्यादा हो गई। चलो अगर हम ज्यादा की बात करते हैं तो यानी कि स्किन बोल सकते हैं, क्योंकि अगर सपोज करो स्किन के ऊपर कोई कट लगता है तो हमारी स्किन बहुत अंदर तक होती है, बहुत डीप होती है कि एक ही दम से क्या है, खून नहीं निकलता। अगर हल्का सा कट लग जाएगा तो वो वही दिख जाता है, खून नहीं निकलेगा जब तक कि बहुत अंदर तक ना लग जाए, बहुत अंदर तक, कि इतने अंदर तक भी नहीं कि आर पार हो जाए, इतने अंदर तक भी नहीं, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि यहाँ पर हम इसका एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं, यहाँ पर अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो त्वचा ले सकते हैं, ठीक है। त्वचा इसका क्या हो गया, एग्जाम्पल हो गया। वहीं अगर हम एक परत की बात कर रहे हैं, ठीक है, वहां तो बहुत सारी परत है, है ना, एक परत की बात कर रहे हैं तो इसका क्या कह सकते हैं हम, रक्त वाहिनिकाएं। ये क्या होती है, सिर्फ एक ही क्या होती है, ये एक परत की होती है कि भैया अगर एक हल्का सा भी कट लग गया तो ऐसी की तैसी इंसान की, ठीक है, एक कट लगने पे भी क्या हो गया, ऐसी की तैसी हो जाएगी इंसान की, ठीक है। तो रक्त वाहिनिकाएं जो होती है, यहाँ पे क्या होता है कि भाई यहाँ पर सिर्फ एक परत होती है और ये जो अपनी त्वचा है यहाँ पर एक से ज्यादा, मतलब ज्यादा होती है, अधिक होती है, ठीक। चलो इतना क्लियर सबको। देखो उपकला ऊतक या एपिथेलियम त्वचा क्या होता है, त्वचा का बाहरी आवरण बनाता है और शरीर की गुहा को भी रेखाबद्ध करता है, ठीक। यह श्वसन, पाचन, प्रजनन और उत्सर्जन पथ की परत बनाता है। ये अवशोषण, सुरक्षा, संवेदना और स्राव जैसे विभिन्न कार्य भी करता है, ठीक है ना, क्लियर इतना। चलो अब थोड़ा सा क्या इसके बारे में जान लेते हैं कि अगर हम उपकला ऊतक की बात कर रहे हैं तो सामान्यतः क्या इसको क्या कहते हैं, सामान्यतः क्या है, उपकला ही कहते हैं इसको, उपकला ही कहते हैं, ठीक है। सामान्यतः इसको उपकला ही, हाँ उपकला ही कहते हैं, ठीक। अब यहाँ पर क्या है, इस ऊतक में एक मुक्त स्तर होता है। अगर मैं इस ऊतक की बात करती हूँ तो इसमें क्या है, एक मुक्त क्या है, स्तर होता है, ठीक है, जो एक देह तरल, जो क्या करता है, ये एक, जो एक देह तरल, यानी कि जिसको क्या बोला हमने, बॉडी फ्लूइड, बॉडी फ्लूइड, और दूसरी ओर बाह्य वातावरण, ठीक है, प्लस बाह्य वातावरण के संपर्क में रहता है, के संपर्क में रहता है। और इस प्रकार क्या करता है, देह का आवरण, इस प्रकार क्या करता है ये देह का आवरण, ठीक है, बनाता है। ऐसे इन दोनों चीजों से, इन दोनों चीजों से मिलके क्या बना रहा है, इन दोनों चीजों से प्लस लिखा है देखो पीछे मैंने, इस प्रकार क्या बना रहा है ये देह का आवरण, आवरण बोल सकते हैं या आस्तर भी बोल सकते हैं, आस्तर बोल दो या फिर लाइनिंग बोल दो, है ना, का निर्माण करता है, ठीक है, इस प्रकार से। क्लियर इतनी बात, ठीक है। अब जो कोशिकाएं होती हैं वो क्या है, कोशिकाएं जो है यहाँ पर अंतरा कोशिकाएं आधात्री, यानी कि इंटरसेलुलर मैट्रिक्स। यहाँ पर अगर हम कोशिकाएं की बात करते हैं, कोशिकाएं जो होती हैं यहाँ पर वो क्या करती हैं, अंतरा कोशिकीय आधात्री, जिसको हमने क्या बोला, इंटर सेलुलर मैट्रिक्स, इसके द्वारा क्या कर रही है, इसके द्वारा दृढ़तापूर्वक जुड़ी रहती हैं, जुड़ी रहती हैं, ठीक है। चलो जी, ये भी समझ में आ गया। अब हमने क्या बोला कि ये दो प्रकार की होती है, ठीक है, हमने यहाँ दो प्रकार पढ़े थे, है ना, तो हमने क्या बोला, ये दो प्रकार की होती है। तो कौन कौन से दो प्रकार हैं इसके, चलो देख लेते हैं। यहाँ पर दो प्रकार की बोले हमने कि ये दो प्रकार की होती है, ठीक है। तो कौन से दो प्रकार हैं, एक तो अपना कौन सा हो गया, सरल हो गया, है ना, एक तो क्या हो गया, सरल उपकला उतक, उपकला उतक, ठीक। दूसरा क्या हो गया, दूसरा अपना हो गया क्या, संयुक्त, संयुक्त उपकला उतक, ठीक है। तो ये इसके दो प्रकार हो गए। ये देखो पूरा जितना मैंने अभी यहाँ पे समझाया था, यहाँ जितना समझाया था, ये देखो यहाँ पे पूरा आ गया है, ठीक है। इसको आप पॉइंट्स में बना के भी लिख सकते हो, बहुत इजीली लाइन ये याद हो जाएंगी। मैंने जितनी भी लाइंस थी ना, कॉम्प्लेक्स लाइंस जो थी, उनका पूरा मैंने क्या है फ्लो चार्ट बना के दिखा दिया है, ठीक है। बहुत अच्छे से याद कर सकते हो अगर आप करना चाहो तो।
चलो अब सरल उपकला ऊतक आता है हमारे पास, यानी कि किसकी, हम इसकी बात कर रहे हैं जब सबसे पहले वाले की, ठीक है। जब इसकी बात करते हैं तो भाई हमने क्या बोला, ये एक परतीय होता है, ठीक है। ये क्या होता है, एक परतीय, ठीक है, यही बात करी थी हमने। ये क्या है, एक परतीय होता है, यानी कि एक लेयर होती है। अब यहाँ पर क्या होता है, इसकी आकृति के आधार पर, अगर हम इसकी आकृति की बात करते हैं तो इसके आधार पर ये तीन प्रकार का होता है, ठीक है। इसके आधार पर क्या है, ये तीन प्रकार का है, ठीक। इसके आधार पर क्या है, तीन प्रकार का है। तो भैया पहला प्रकार क्या है हमारा, शल्की सरल, पहला हो गया हमारा, हाँ, शल्की सरल उपकला ऊतक, ठीक है। तो पहला हमारा ये हो गया, लो जी। फिर दूसरा कौन सा आया, दूसरा हमारे पास आ गया घनाकार, घनाकार सरल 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 उपकला ऊतक, ठीक है। दूसरा ये आ गया हमारे पास, ठीक है जी। तीसरा क्या आ गया, तीसरा हमारे पास आता है स्तंभाकार, स्तंभाकार क्या, सरल सरल उपकला ऊतक, ठीक है। चलो जी एक बार इनको इंग्लिश में भी जान लेते हैं कि इनको इंग्लिश में क्या कहते हैं। आपको मालूम होना चाहिए बेसिकली कि इंग्लिश में इनका नाम क्या है। तो मैं अगर शल्की की बात करती हूँ तो शल्की को क्या बोलते हैं हम, स्क्वैमस। क्या बोला हमने, स्क्वैमस। क्या स्क्वैमस हो गया शल्की, सरल मतलब सिंपल, उपकला मतलब एपिथेलियम, ठीक है, और ऊतक मतलब टिश्यू, ठीक है। तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। स्क्वैमस मतलब सल्की, एस का हो गया सिंपल, ई का मतलब एपिथेलियम और ऊतक का मतलब टिश्यू, ठीक है। फिर मैं घनाकार की बात करती हूँ तो ये क्या होते हैं, क्यूबॉइडल होता है ये। क्यूबॉइडल क्या हो गया, सिंपल एपिथेलियम टिश्यू, क्या हो गया, एपिथेलियल टिश्यू, सॉरी एपिथेलियम नाम याद आ रहा है, एपिथेलियल, ठीक है, एपिथेलियल टिश्यू। अब मैं स्तंभाकार की बात करती हूँ तो स्तंभाकार को क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं कॉलमनार सिंपल एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है, ये इसका हो गया। चलो ठीक है, एग्री करते हैं हम। अब अगर मैं स्क्वैमस की बात करती हूँ इसकी, यानी कि शल्की की बात करती हूँ, तो यहाँ पर क्या है, इसके जो किनारे होते हैं, यहाँ पर इसके जो किनारे होते हैं ना, कैसे होते हैं किनारे, अनियमित होते हैं, अनियमित, अनियमित होते हैं, ठीक है, यहाँ पर क्या ये जो ऊतक है इनके किनारे क्या है, अनियमित है। ठीक, मैं अगर घनाकार की बात करती हूँ तो घनाकार में क्या है, इसके जो किनारे हैं वो क्यूब यानी कि घना जो होता है, नाम से देखो ना, घना यानी कि जो क्यूब है, क्यूबॉइडल यानी कि क्यूब, क्यूब के आकार के होते हैं। ठीक है, इसके क्या हो गए, क्यूब के आकार के हो गए। ठीक, वहीं अगर मैं स्तंभाकार की बात करती हूँ तो स्तंभाकार मतलब स्तंभ, ठीक है, स्तंभ यानी कि जो स्तंभ होते हैं ना, पिलर, ठीक है, वैसे होते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकती हूँ कि इसके कैसे होते हैं, स्तंभ के आकार के। ठीक है, तो ये इसका हो गया। चलो तीनों पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गए। चलो एक बार मैं डायग्राम बना के दिखा देती हूँ ताकि हो सकता है कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो अगर मैं पहले इसी का बताती हूँ स्तंभाकार, क्योंकि यहाँ खड़ी हूँ ना तो यही बता देती हूँ पहले। तो अगर मैं स्तंभाकार की बात करती हूँ तो सपोज करो ये क्या है, ये कोई टिश्यू है आपका, ठीक है, क्या है ये, कोई सेल है या टिश्यू है, ठीक है। तो इसके बाहर क्या होता है, इसके बाहर की जो इस तरीके से कोशिकाएं मौजूद होती, इसके बाहर इस तरीके से ऊतक मौजूद होते हैं। देखो यहाँ पे शेप कैसी होती है, इस तरीके से, स्तंभाकार तरीके से ऐसे करके, ठीक है। और यहाँ जो केंद्रक होते हैं वो यहाँ होते हैं, ये रहे, ठीक ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे घनाकार की बात करें तो घनाकार में क्या होगा, इसका यहाँ बना देती हूँ कि क्या यहाँ पर ये इस तरीके से है और इसके बाहर जो सेल्स हैं वो कैसी मिलेंगी आपको, इसके बाहर कैसी मिलेंगी, यहाँ दिखा देते हैं कि कैसे। मैंने बोला क्यूब, ठीक है, ये क्या है, क्यूब, क्यूब की शेप की है, ठीक है। और जो इनमें क्या है फिर इस तरीके से ये इसमें केंद्रक हो गया। वहीं अगर मैं किसकी बात करती हूँ फिर से, भाई शल्की की बात करती हूँ, तो ये है, ठीक है। इसके बाहर मुझे कैसा मिला, इसके बाहर मुझे कैसा मिला, अनियमित मैंने बोला, यानी कि इस तरीके से हो सकती है, ठीक है ना। क्लियर सबको यहाँ तक? और मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई डाउट होना चाहिए, बहुत सिंपल और इजी शब्दों में समझाया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। देखो, सरल उपकला कोशिकाओं की एक परत से बनी होती है और शरीर की गुहाओं, नलिकाओं और ट्यूबों के लिए एक स्तर के रूप में कार्य करती है, ठीक है। संयुक्त उपकला में दो या दो से अधिक कोशिका की परतें होती हैं, ठीक। इसका सुरक्षात्मक कार्य होता है जैसा कि यह हमारी त्वचा में करता है। अब कोशिकाओं के संरचनात्मक संशोधन के आधार पर सरल उपकला को आगे तीन प्रकारों में विभाजित किया जाता है, ठीक है। कौन कौन सी, हमने क्या बोला, शल्की में, घनाकार में और स्तंभाकार में। फिर शल्की की बात करते हैं तो ये क्या है, अनियमित होती है सीमाओं में, हमने बात कर ली थी, ठीक। चपटी कोशिकाओं की एक पतली परत से बनी हुई होती है। घनाकार की बात करें तो ये क्या है, घन जैसी यानी कि क्यूब जैसी, कोशिकाओं की एक परत से बना होता है, ठीक। स्तंभाकार यानी कि लंबी और पतली, स्तंभ जैसी लंबी और पतली कोशिकाओं की एक परत से बना हुआ होता है, ठीक है। तो इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है? हाँ ना में जवाब दे दो फटाफट से, अगर बतिया लिए हो आप सब तो, है बतिया लिए हो तो जवाब दे दो। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो यहाँ पे ये क्या है आपकी शल्की, ठीक है, जो सबसे पहली वाली हमने बोला अनियमित है, ठीक है, ये क्या है, अनियमित है, ठीक। ये क्या है, क्यूबॉइडल। दूसरी कौन सी थी हमारी, घनाकार जो थी, ये क्या है, घनाकार, कि एकदम घना, यानी कि देखो क्यूब जैसी संरचनाएं है ना यार बाहर। फिर ये क्या है देखो स्तंभाकार है ना, ये तीसरा था हमारा, पहला, दूसरा और तीसरा। देखो लंबी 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 है, है ना। चलो चलो आ जाओ शल्की पे अब। तो शल्की क्या है, ये एक चपटी कोशिकाओं के पतले स्तर से बनी हुई होती है। ये क्या है, यह एक चपटी कोशिकाओं की पतली परत से बनता है, ठीक है। चलो ठीक है, यही बात करी थी हमने। फिर हमने क्या बोला था, ये जो परत होती है बाहर की वो कैसी होती है, अनियमित होती है। कैसी है ये, अनियमित, अनियमित किनारे होते हैं, ठीक है। और मैं इसके एग्जाम्पल की अगर बात करती हूँ तो यहाँ पर एग्जाम्पल क्या डाल दोगे आप, यहाँ पे अगर मैं उदाहरण बोलती हूँ तो उदाहरण आ जाएगा आपका, क्या आ जाएगा भाई, रक्त वाहिकाओं की भित्ति आ जाएगी, ठीक है। पहला क्या आ गया, रक्त वाहिका, ठीक है, की भित्ति, ठीक है। दूसरा क्या आ जाएगा आपका, फेफड़े, फेफड़े के वायु कोश, ठीक है, जिनको हम क्या बोलते हैं, एयर सैक, है ना, एयर सैक बोलते हैं इन्हें। और यहां पर क्या होता है, जो विसरण होता है, विसरण क्रिया होती है, यहाँ पर विसरण क्रिया का कार्य होता है, ठीक है। ये तीन चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। इतनी बातें क्लियर सबको, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब आते हैं भाई घनाकार उपकला ऊतक, ठीक है। अगर मैं घनाकार उपकला ऊतक की बात करती हूँ, चलो इसको समझ लेते हैं। तो ये क्या होता है, ये जो ऊतक होता है, ये जो ऊतक होता है, ये क्या होता है, एक स्तरीय होता है, एक स्तरीय होता है, ठीक है। एक स्तरीय कैसा, धन जैसी, धन यानी कि क्यूब जैसी कोशिकाओं, जैसी कोशिकाओं से बना होता है, बना होता है। सामान्यतः क्या होता है, जो वृक्क होते हैं, वृक्क, ठीक है। सामान्यतः अगर हम बोले, सामान्यतः क्या होता है, सामान्यतः जो वृक्कों के वृक्कों, ठीक है, यानी कि क्या, नेफ्रॉन्स, जो नेफ्रॉन्स होते हैं यहाँ क्या करते हैं, नलिकाकार भागों में, नलिकाकार भागों तथा क्या करते हैं, तथा ग्रंथि जो होती हैं, ग्रंथियों की वाहिनियों, ग्रंथियों की वाहिनियों में पाया जाता है, ठीक है, पाया जाता है, ठीक। चलो जी ठीक है, इतना हमने समझ लिया। अब अगर हम इसके कार्य की बात करते हैं कि इसका कार्य क्या है, ठीक है, तो मुख्य कार्य क्या है इसका, अगर मैं मुख्य कार्य की बात करती हूँ, मैं इसके मुख्य कार्य की बात करती हूँ, तो कार्य क्या बोलोगे आप, कार्य क्या हो गया, दुवण और क्या, अवशोषण, अवशोषण, ठीक है, इसका मुख्य कार्य है, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको? ये हमारा क्या हो गया है, ये स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू हो गया है, ये क्यूबॉइडल हो गया है, ठीक है, यानी कि जो घनाकार है। अब हमारे पास आता है तीसरा स्तंभाकार एपिथेलियल टिश्यू, ठीक। चलो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, हमने बोला कि स्तंभाकार उपकला ऊतक, ठीक है, यानी कि कॉलमनार एपिथेलियल टिश्यू के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या बात करेंगे, हमने बोला कि भाई कैसी होती है, स्तंभ के आकार की होती है, ठीक है, यानी कि लंबी और पतली होती है। ये कैसी होती है, ये लंबी और पतली क्या होती है, कोशिकाओं का, कोशिकाओं, पतली और लंबी कोशिकाओं के एक स्तर का बना होता है या बनी होती है, बनी होती है, ठीक है, होती है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, जो केंद्रक की अगर हम बात करते हैं तो केंद्रक जो है, केंद्रक, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हम जब केंद्रक की बात कर रहे हैं तो केंद्रक कहाँ है यहाँ पे, तो भाई केंद्रक यहाँ पर कहाँ है, ये प्राय जो कोशिका होती है, ठीक है, जो कोशिका होती है तो कोशिका के आधारी, ठीक है, आधारी भाग में होता है, ठीक। स्तंभाकार मतलब इस तरीके से हो गई, यहाँ क्या हो गया, केंद्रक हो गया है, ठीक है। चलो यहाँ आधारी भाग पर हो गया। अब मुख्य सतह पर, यहाँ जो मुख्य सतह होती है, ठीक है, यहाँ पर हमने क्या बोला, मुख्य सतह होती है, ठीक, मुख्य सतह, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, सूक्ष्मांकुर, ठीक है, पाए जाते हैं, यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है, सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं यहाँ पर। अब यहाँ क्या हो गया, अगर हम बोले कि सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं तो कहाँ, तो यहाँ बोल सकते हैं भाई आमाशय, ठीक है, आमाशय हो गया है, फिर आंत हो गई है जिसे आंत्र कहते हैं, फिर क्या हो गया, आंतरिक, आंतरिक आस्तर, है ना, आंतरिक आस्तर में पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। और ये काम क्या करते हैं, अगर मैं इनके काम की बात करूं तो ये काम क्या करते हैं भाई, ये श्रवण और अवशोषण का काम करते हैं, ठीक है। क्या काम करते हैं ये, श्रवण और अवशोषण का कार्य करते हैं ये, या हेल्प करते हैं इसमें, ठीक है, इसमें क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। चलो ठीक है। अब यहाँ पर मैं जब सूक्ष्मांकुर की बात कर रही हूँ कि भाई मुख्य सतह पर सूक्ष्मांकुर होते हैं, तो जो मुख्य सतह होती है इसकी, ये जो मुख्य सतह है इसकी, ठीक है, यहाँ पर क्या है, इस मुख्य सतह पर पक्षमाभ होते हैं, पक्षमाभ, पक्षमाभ होते हैं यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। अब ये जो पक्षमाभ होते हैं ये क्या होती है भाई, इनको क्या कहते हैं हम, पक्षमाभी, पक्षमाभी उपकला, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, जिसको हमने बोला सीलिएटेड, ठीक है, कहते हैं इसको, कहते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको? उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए, क्योंकि मेरे ख्याल से इससे ज्यादा इजी शब्दों में तो मैं और एक कौन समझाएगा, इतने आसान आसान शब्दों में आपको समझा रही हूँ। ये देखो यहाँ पर समझो कि सबसे पहले शल्की उपकला आ गई हमारे पास, ये क्या है, शल्की उपकला, ठीक है। दूसरा क्या है, घनाकार उपकला, और तीसरा क्या है, स्तंभाकार। तो देखो लिखा है ना पक्षमाभी, है ना। चलो, है ना, कि उपकला ऊतक की बात करी थी कि जो उपकला ऊतक है ये क्या है, ये अंगों की देह भित्ति में होता है, जो अंग होते हैं उनकी देह भित्ति में होता है, ठीक है, भित्ति में होता है। मैंने क्या बताया था कि सपोज ये क्या है, ये लीवर है, ठीक है, ये क्या है, लीवर है। थोड़ा बेकार सा बन गया है, इसको फिर से बना देती हूँ। बोलोगे मैम आपने तो लीवर ही खराब कर दिया। ये इस तरीके से लीवर है, ठीक है। तो ये इसके बाहर भी मौजूद होगा, यहाँ पर बाहर के वातावरण में, और ये इसके अंदर के वातावरण में यहाँ पे भी मौजूद होगा, ठीक है। तो ये क्या है, इसके अंदर भी और बाहर भी है, मतलब इसके देह भित्ति में क्या है, ये पाया जाता है, ठीक है। अब हमने क्या बोला कि ये दो प्रकार का होता है। क्या है ये? दो प्रकार का। पहला क्या है? सरल उपकला ऊतक, ठीक है, और दूसरा क्या है? संयुक्त उपकला ऊतक, ठीक है, ये होता है। अगर मैं सरल की बात करूं तो सरल में मैंने बताया था कि एक परत से बना हुआ होता है, है ना। ये क्या होता है? एक परत। और यहाँ पे बताया था अगर एक परत की बात करते हैं तो रक्त वाहिनियां इसका एग्जाम्पल है, ठीक है, रक्त वाहिनियां, ठीक है। और फेफड़ों की बात बताई थी भाई, जो फेफड़े जो होते हैं, फेफड़ों के वायु कोश यानी एयर सैक, ठीक है, ये था। फिर अगर संयुक्त की बात करते हैं तो यहाँ पर हमने कहा था दो या दो से ज्यादा, दो या दो से अधिक बोलो, ज्यादा बोलो परत, ठीक है ना। और एग्जाम्पल की जब बात करी थी यहाँ पे हमने त्वचा बोला था, त्वचा बोला था कि त्वचा में है। फिर हमने सरल उपकला ऊतक को फिर से तीन भागों में क्या कर दिया था, डिवाइड कर दिया था, ठीक। इसको हमने तीन भागों में फिर से डिवाइड कर दिया था, ऐसे लिख देते हैं। तो पहला क्या था भाई? शल्की, है ना, पहला क्या था? शल्की था, ठीक। दूसरा क्या था? घनाकार, है ना, यहाँ पर क्यूब जैसी थी। और लास्ट में क्या था? स्तंभाकार, स्तंभाकार, है ना। यहाँ पे शल्की में हमने बोला था कि इसकी कोशिकाएं कैसे अनियमित है, घनाकार में बोला था कि क्यूब जैसी है, और स्तंभाकार में क्या बोला था? स्तंभ के बराबर लंबी लंबी है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ तक क्लियर कर लिया था, यानी कि हमने इस उपकला ऊतक के बारे में सब कुछ ऑलमोस्ट जान लिया था, ठीक है, इसके बारे में हमने जान लिया था। चलो, तो आज हमें किसके बारे में बात करनी है? आज हम इस संयुक्त उपकला ऊतक को आगे लेके जाएंगे और इसके बारे में जानेंगे। उससे पहले कि जान लो भाई, सरल और संयुक्त को हमने क्या बोला था कि अगर हम सरल उपकला कोशिकाओं की बात करते हैं तो हमने बोला कि भाई ये एक परत से बनी हुई होती है, ठीक है, और जो शरीर की गुहाएं हैं और नलिकाएं हैं और ट्यूबों के लिए एक अस्तर के रूप में कार्य करती हैं, ठीक है। फिर भाई ये संयुक्त क्या होता है? दो या दो से अधिक कोशिकाओं की परतें होती हैं। इसका सुरक्षात्मक कार्य होता है, जैसा कि ये हमारी त्वचा में करता है, त्वचा इसका एग्जाम्पल दे दिया हमने, ठीक। फिर हमने ये देख लिया था कि ये शल्की है, ठीक है, ये क्या है अपना घनाकार है और ये स्तंभाकार, इस तरीके से मौजूद होती है। ये देखो ये क्या है, अनियमित है। ये क्या है देखो क्यूब के शेप में है और यहाँ पे लंबी लंबी स्तंभ की तरह है, ये देखा था हमने, ठीक है। चलो अब हम आ जाते हैं अपने मेन मुद्दे पे, जो क्या है हमारा संयुक्त ऊतक है, ठीक है।
तो अगर मैं संयुक्त ऊतक की बात करती हूँ तो ये क्या होता है, संयुक्त ऊतक में क्या होता है कि भाई एक से ज्यादा कोशिका स्तरों की बनी हुई होती है। ठीक है, ये क्या है, एक से ज्यादा कोशिका स्तरों की बनी हुई होती है। संयुक्त ऊतक जो होता है, जो मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि जो है सरल क्या है, एक परतीय होती है, ये क्या है, दो या दो से ज्यादा। ठीक है, फिर इस प्रकार क्या है, यहाँ पर क्या होता है, स्रवण और अवशोषण। यहाँ पे क्या होता है, स्रवण और अवशोषण। ठीक है, अवशोषण, अवशोषण में इसकी भूमिका क्या है, इसकी भूमिका यहाँ पर नियमित है, इसकी भूमिका सीमित है, सीमित है। ठीक है, अवशोषण में इसकी भूमिका, अवशोषण में इसकी भूमिका क्या है, सीमित है। ठीक है, क्लियर इतना है ना? ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैं इसके कार्य की बात करती हूँ कि ये जो संयुक्त ऊतक है ये कार्य क्या करता है, है ना, तो भाई काम भी तो जानना जरूरी है। तो यहाँ काम क्या होता है, इसका काम होता है रासायनिक व यांत्रिक, क्या, यांत्रिक प्रतिबलों से रक्षा करना, रक्षा करना। ठीक है, ये क्या है, इसका मेन काम है, मुख्य काम यही है। ठीक है, त्वचा की जो शुष्क सतह होता है, ठीक है, त्वचा की शुष्क सतह की अगर हम बात करते हैं, जो त्वचा है उसकी शुष्क सतह, ठीक है, मुख गुहा की नम सतह, ठीक है, और क्या हो सकता है, ग्रसनी, ग्रसनी, ठीक है, लार ग्रंथि, लार ग्रंथि, लार ग्रंथियों में, फिर अग्नाशयी की वाहिनियों के भी भीतरी अस्तर, यानी कि अस्तर यानी कि क्या, लाइनिंग है ना, अस्तर को ढकता है, ठीक है, अस्तर यानी कि लाइनिंग, क्या करता है, इसको ढकता है। ठीक है, इतनी बात क्लियर सबको है ना। अब ये क्या करते हैं, ये जो होते हैं संयुक्त ऊतक, ये क्या होते हैं, आपस में एक अंतरकोशिकीय द्रव्य के द्वारा जुड़े हुए होते हैं। ये जो संयुक्त ऊतक होते हैं ये आपस में क्या होते हैं, अंतरकोशीय द्रव्य से जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, इतनी बात बताओ मुझे, क्लियर हो गई है सबको, है ना? यहां तक कोई डाउट तो नहीं है, सबको क्लियर हो गई है यहाँ पे बात? ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पर ना एक शब्द आता है, यहाँ पर एक शब्द आता है, क्या शब्द आता है भाई? कि कोशिकीय ग्रंथि। यहाँ पे एक शब्द आता है कोशिका ग्रंथि, सॉरी कोशिका संधि, कोशिका संधि। ठीक है, यहाँ पे एक शब्द आता है कोशिका संधि, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेल जंक्शन बोलते हैं। क्या बोला हमने? सेल जंक्शन। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो कोशिका होती है ये आपस में कैसे, ये जो है कोशिका ये आपस में कैसे स्थित है, आपस में कैसे स्थित है, यहां पर ये सवाल आता है। ठीक है, स्थित है। ठीक है, आपस में ये कैसे स्थित है? अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि ये जो कोशिकाएं हैं यहाँ पर ये आपस में कैसे स्थित है, तो भाई इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा क्या, कि चलो देख लेते हैं कैसे स्थित है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर जब हम बोलेंगे आपस में कैसे स्थित है, ठीक है, अब इस बेसिस पे क्या है ये, इसी बेसिस पे ये दो तीन टाइप की हो जाती है कि आपस में कैसे स्थित है। ठीक है, इसके आधार पर ये क्या है, तीन तरीके की है। ठीक, पहली क्या है, दृढ़ संधि। ठीक है, दूसरी क्या है हमारे पास, आसंजी संधि। ठीक है, और तीसरी क्या है हमारे पास, अंतराली, अंतराली संधि।
ठीक है, तो यहाँ पर ये इस आधार पे क्या है, तीन तरीके की है। ठीक है, इस आधार पर यहाँ पर ये तीन तरीके की है। अब सवाल आता है कि तीनों हैं क्या, अब सवाल आता है कि ये तीनों की तीनों है क्या। तो अगर मैं दृढ़ संधि की बात करती हूँ, यहाँ पर अगर मैं कोशिका बनाती हूँ कि एक कोशिका ये है और एक कोशिका ये है, ठीक है, तो ये कोशिका क्या है, ए रुको, ऐसे देखो कि एक कोशिका इस तरीके से ये रही और दूसरी कोशिका इस तरीके से ये रही, ये क्या है, इसका केंद्रक है। ठीक है, तो ये दोनों जो कोशिका है ये एक दूसरे से इस तरीके से जुड़ी हुई है कि यहाँ पर जो भी क्या पदार्थ है वो यहाँ से यहाँ या यहाँ से यहाँ या बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, इस तरीके से बिल्कुल पैक्ड है एकदम, इस तरीके से बिल्कुल पैक्ड। ठीक है, कि कोई भी चीज यहाँ से बाहर और बाहर से अंदर नहीं आएगी, ऐसे पैक्ड है ये। ठीक है, फिर अगर आसंजी की बात करती हूँ तो यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा लूजली पैक्ड होता है, थोड़ा सा थोड़ी थोड़ी जगह होती है यहाँ पर, ये केंद्रक हो गए इसके, थोड़ी थोड़ी होती है, यानी कि जो छोटे छोटे कण होते हैं वो इधर से उधर क्या हो सकते हैं, ट्रांसफर हो सकता है, यानी कि इनमें कहो तो थोड़ी थोड़ी जगह इस तरीके से मौजूद है, गैप बीच में। ठीक है, फिर अगर मैं अंतराली की बात करती हूँ भाई, तो इसमें क्या है, इस तरीके से मौजूद है, यानी कि यहाँ से क्या है, यहाँ से कुछ भी पास हो सकता है, बड़े या छोटे कण दोनों में से कोई से भी होंगे वो यहाँ से क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। तो ये तीनों के तीनों यहाँ तक इस तरीके से हैं। ठीक है, समझ में आ गया है आपको, है ना। इनके बीच में क्या होता है, इनके बीच में खाली स्थान नहीं होता है, इसमें क्या होता है, थोड़ा सा यहाँ खाली स्थान होता है, ठीक है, जिससे छोटे छोटे कण जो होते हैं स्थानांतरित हो जाते हैं। और यहाँ क्या होता है, यहाँ अच्छी खासी जगह होती है जहाँ छोटे और बड़े जो कण होते हैं वो क्या करते हैं, स्थानांतरित हो जाते हैं। ठीक है, क्लियर। चलो तो अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर संयुक्त उपकला ऊतक की बात जब कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर क्या है, सभी कोशिकाएं, ठीक है, मैं यहाँ पर लिखती हूँ कि यहाँ पर सभी कोशिकाएं, सभी जो कोशिका होती हैं, कोशिकाएं, सभी कोशिकाएं क्या है, एक दूसरे से, मैंने बताया था ना कौन से द्रव्य से, अंतरकोशीय, अंतरकोशीय द्रव्य या बोलो पदार्थों, ठीक है, पदार्थों से जुड़ी रहती हैं, से जुड़ी रहती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, सभी कोशिकाएं अंतरकोशीय द्रव्य या पदार्थों से एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। ठीक है, लगभग सभी जो प्राणी ऊतकों में क्या होता है, यहाँ पर जितने भी प्राणी ऊतक हैं यहाँ पर, आजा यार, यहाँ पर क्या है, जितने भी प्राणी ऊतक हैं, ठीक है, प्राणी ऊतक की अगर हम बात करते हैं तो इन ऊतकों में क्या है, कोशिकाओं के विशेष जोड़, व्यक्तिगत या जिसको बोलेंगे हम इंडिविजुअल कोशिकाओं को संरचनात्मक एवं कार्यात्मक, क्या हो गया भाई, कार्यात्मक संधि प्रदान करते हैं, ठीक है, संधि प्रदान करते हैं, ठीक है। अब उपकला और अन्य ऊतकों में क्या होता है, यहाँ पर जो उपकला और एवं अन्य ऊतकों, आज तो ये पेन चल के ही नहीं मानेगा मुझे लगता है, ऊतकों में तीन प्रकार की संधि होती है, है ना, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, संधि होती है, संधि होती है, ठीक है, संधि होती है, ठीक है। चलो देख लेते हैं कौन कौन सी होती है एक बार। तो यहाँ पर कौन सी होती है, पहली हमारे पास क्या आ गई, दृढ़ संधि आ गई हमारे पास पहली, ठीक है। जहां पर हमने क्या बात करी थी दृढ़ संधि में कि भाई पदार्थों को क्या करते हैं, ये जो पदार्थ होते हैं, पदार्थों को ऊतक से बाहर जाने से रोकती हैं या रोकते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये काम करते हैं। फिर अगर मैं दूसरा बोलूं तो हमारे पास दूसरा कौन सा आ गया, दूसरा पहला दृढ़ संधि था, दूसरा क्या था हमारे पास, आसंजी, है ना, आसंजी संधि। देखो ये ना आपके नोट्स बनाने में बहुत काम आएंगे, तो अच्छे तरीके से पढ़ लेना ये, ठीक है, इसको अच्छे से समझ लेना, ठीक है। आसंजी संधि में हमने क्या बात करी थी कि क्या करती है, जो कोशिकाओं का क्या होता है, कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म की बात हो रही है, कोशिका द्रव्य को एक दूसरे से जोड़ने का काम, जोड़ने का काम, ठीक है। चलो ठीक है। तीसरा हमने क्या बोला था? तीसरा हमारे पास यहाँ पर क्या आया था? तीसरा आया था भाई अंतराली, ठीक है, अंतराली आया था तीसरा हमारे पास, अंतराली संधि। तो ये अंतराली संधि था, यहाँ पर हमने क्या बात करी थी, ये क्या करते हैं यहाँ पर क्या जो छोटे अणु होते हैं यहाँ पर ये क्या करते हैं, बड़े तथा छोटे, बड़े तथा छोटे अणुओं को, अणुओं एवं कभी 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 एक साथ लिख दिया, बड़े तथा छोटे अणुओं को क्या करते हैं ये, हैं, बड़े तथा छोटे अणुओं को क्या करते हैं, स्थानांतरित करते हैं, अणुओं को स्थानांतरित करते हैं, ठीक है। ये काम करते हैं कि स्थानांतरित करने में क्या करते हैं, ये इसकी सहायता करते हैं, ठीक है। तो इतनी बात सबको समझ में आ गई? आ गई सबको समझ में यहाँ पर? चलो जी ठीक है, थोड़ा सा और समझते हैं इनको आगे। चलो अब संयोजी ऊतक में आ जाते हैं हम, संयोजी ऊतक में, ठीक है। अगर संयोजी ऊतक की बात करते हैं तो अब तक हम किसकी बात कर रहे थे, संयुक्त की बात कर रहे थे, संयुक्त, ठीक है, हमने कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे हमारा दूसरा ऊतक शुरू होता है, ठीक है। हमने कौन सा ऊतक कंप्लीट कर लिया अभी, उपकला, ठीक है। उपकला के सरल और संयुक्त दोनों को कंप्लीट कर लिया हमने, ठीक है। अब सेकंड नंबर पे हमारे पास कौन सा था, संयुक्त था। चलो संयुक्त पे आ जाते हैं। संयुक्त को क्या बोलते हैं हम, कनेक्टिव टिश्यू। क्या बोला इसको, कनेक्टिव टिश्यू। अच्छा पहले से ही लिखा है। तो ये जो कनेक्टिव टिश्यू है ये क्या काम करता है, ये अंगों को जोड़ने का काम करता है, अंगों को जोड़ने का काम करता है ये, ठीक है, अंगों को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि ये अंगों को जोड़ने का काम कैसे करता है, तो मुझे क्या जवाब दोगे कि कैसे करता है? कि भाई मैं कहूं कि वो हम जानते हैं कि जो हमारी बोन्स और मसल्स हैं, ठीक है, मैं यहाँ लिखती हूँ कि जो हमारी बोन्स और जो मसल्स हैं, ठीक है, ये आपस में कैसे जुड़ी हैं, ये आपस में कैसे जुड़ी हुई है क्या है ऐसा जो बोन्स और मसल्स को आपस में जोड़ा हुआ है? तो बहुत ही सिंपल सा जवाब है भाई कि यही वो है कनेक्टिव टिश्यू, यानी कि संयोजी ऊतक जो इनको आपस में जोड़े रखने का काम करता है। ठीक है, तो चलो समझते हैं इसको। अब ये जो संयोजी ऊतक होता है ना, ये क्या करता है, यहाँ पर ये इनको जोड़े रखने का काम करता है। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये संयोजी ऊतक क्या होते हैं कि जिस जगह को जोड़ते हैं ना, जिस जगह को जोड़ते हैं उस जगह के हिसाब से ये अपने आप को उस तरीके से ढाल लेते हैं। मतलब कि अगर यहाँ की बोन से यहाँ जोड़ना है तो इसके लिए ऊतक अलग हो जाएगा, ठीक है, अगर यहाँ जोड़ना है तो इसके लिए ऊतक अलग हो जाएगा, मतलब जगह के हिसाब से ये अलग अलग हो जाते हैं संयोजी ऊतक। ठीक है, तो फिर हमने क्या बोला कि भाई यहाँ पर कौन कौन से प्रकार हो सकते हैं। अगर मैं प्रकार की बात करती हूँ इनके, ठीक है, इस हिसाब से अगर मैं प्रकार की बात करती हूँ तो यहाँ पर हमारे पास आ सकता है भाई कोमल ऊतक आ सकता है, ठीक है, कोमल ऊतक आ सकता है, ठीक है। दूसरा क्या आ सकता है भाई, कठोर भी हो सकते हैं, है ना, कठोर ऊतक हो सकते हैं, ठीक है, कठोर ऊतक हो सकते हैं। इसके बाद क्या आ सकता है, इसके बाद आपका वसीय आ सकते हैं, वसीय, ठीक है, वसीय ऊतक। और इसके बाद तरल भी आ सकता है, तरल संयोजी ऊतक, है ना। कौन सा है जो तरल संयोजी ऊतक है, कौन सा है वो? हाँ बताओ जल्दी से, कौन सा है वो जो तरल संयोजी ऊतक है? बोलो, किसको मालूम है, कौन जवाब दे सकता है? चैटिंग से हटके कौन ऐसा है जो जवाब दे सकता है, बताओ। तो भाई सिंपल सी बात है, सिर्फ और सिर्फ रक्त, यानी कि ब्लड, ठीक है, यानी कि ब्लड। तो यहाँ पर ये जो तीनों हैं, ठीक है, ये जो तीनों हैं ये अलग हैं, ठीक है, और ये हमारा यहाँ पर ये क्या आ जाता है, अलग आ जाता है। अगर हम कोमल ऊतक की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या आ जाता है भाई, यहाँ पे अगर हम कोमल ऊतक की बात करते हैं तो कोमल ऊतक में हमारी उपास्थि आ जाती है, ठीक है, कोमल ऊतक में उपास्थि आ जाती है, ठीक है, कठोर ऊतक में अस्थि आ जाती है, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये वसीय क्या हो गया, फैट हो गया, है ना, फैट हो गया। अब ये जो तीनों है यहाँ पर इनकी जो संरचना है, इनका स्ट्रक्चर है, तो इनका जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, तंतु से बना हुआ होता है। इन तीनों की जो संरचना है, इन तीनों की जो संरचना है किससे बनी हुई है, तंतु से बनी हुई है, ठीक है। क्या कहते हैं उसको, कोलेजन बोलते हैं, कोलेजन, ठीक है। क्या बोला हमने इसको, कोलेजन बोला, ठीक। तो इन तीनों की संरचना तंतु से बनी हुई है जिसको हमने कोलेजन बोला, और जो तरल संयोजी ऊतक है वो सिर्फ एक है, यानी कि वो रक्त है हमारा, ठीक है, रक्त ये, ठीक, क्लियर इतनी बात यहाँ तक? चलो आगे बढ़ जाते हैं।
ओके, थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में कि भाई जटिल प्राणियों के शरीर में क्या होता है। अगर हम जटिल प्राणियों की बात करते हैं, तो अगर हम जटिल प्राणियों की बात करते हैं तो इनके क्या शरीर में, इनके शरीर में क्या है, हाँ, संयोजी ऊतक, ठीक है, इनके शरीर में संयोजी ऊतक, संयोजी ऊतक क्या है, बहुतायत एवं विस्तृत रूप से फैला हुआ होता है, ठीक है, फैला हुआ होता है, ठीक है जी, मान लेते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो संयोजी ऊतक है, ठीक है, ये जो संयोजी ऊतक है, अगर मैं इसके नाम की बात करती हूँ कि इसका नाम संयोजी ऊतक क्यों पड़ा, ठीक है, तो यहाँ पर अगर इसके नाम की बात हो रही है, इसके नाम की बात हो रही है, तो भाई शरीर के अन्य ऊतकों एवं अंग को एक दूसरे से, अंग को एक दूसरे से जोड़ने पर पड़ा, ठीक है, जोड़ने पर पड़ा, ठीक है। तो इसका नाम कनेक्टिव, कनेक्टिव मतलब हम कहते हैं ना कौन सी कनेक्टिव फ्लाइट है, कौन सी कनेक्टिव, क्या बोलते हैं, कनेक्टिव ट्रेन है, बस है, मतलब जो किसी दो चीजों को आपस में जोड़ रही है, ठीक है। कनेक्टिंग फ्लाइट्स होती है ना, कि भाई अगर मुझे यहाँ से बैंगलोर जाना है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी कि भाई बैंगलोर जाना है तो भाई यहाँ से बीच में क्या कोई सा भी स्टेशन होगा, कि स्टेशन से मतलब एयरपोर्ट होगा, ठीक है, वहां पे क्या होगी, फ्लाइट रुकेगी, है ना, वहां पे ले डाउन करती है कुछ टाइम के लिए, फिर वहां से टेक ऑफ करेगी, ठीक है, कि वहां जो बीच में कोई एयरपोर्ट था वहां से कोई चढ़े होंगे पैसेंजर्स जिन्हें बैंगलोर जाना होगा, यानी फ्लाइट दिल्ली से सीधे बैंगलोर ना जाके हो सकता है दिल्ली से बीच में कहीं रुकी हो, उसके बाद बैंगलोर गई हो, ठीक है। चलो, तो ये <coughs> बिल्कुल उस तरीके से यहाँ पे क्या है कि कनेक्टिव टिश्यू यानी कि कोई दो चीजों को आपस में जोड़ रहा है, इसी वजह से इसका नाम कनेक्टिव टिश्यू पड़ा, ठीक है ना। चलो, अब यहाँ क्या होता है कि भाई यहाँ पर जो ऊतक तरह तरह, यहाँ पे जो ऊतक है वो तरह तरह के हो सकते हैं। तो अगर मैं प्रकार लिखती हूँ, तो प्रकार की अगर बात करती हूँ ऊतक की, तो कौन से हो सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर कोमल ऊतक भी हो सकते हैं, है ना, कोमल ऊतक, ठीक है, मैंने अभी बताया था कोमल ऊतक के साथ और कौन आ सकता है यहाँ पर, कोमल ऊतक से लेकर उपास्थि, है ना, उपास्थि आ सकता है, अस्थि आ सकता है, ठीक है, और क्या आ सकता है, वसीय आ सकता है, ठीक है, और रक्त आ सकता है लास्ट में, ठीक है। तो ये क्या होगा, इसके प्रकार हो गए। क्लियर सबको? ये क्या हो गए, इसके प्रकार हो गए। अब यहाँ पर रक्त को छोड़कर, ठीक है, यहाँ पर इस रक्त को छोड़कर अगर इसको छोड़ दें हम यहाँ पर, तो बाकी जो सारे हैं, ठीक है, बाकी ये जो सारे हैं, इन सभी में क्या है, जो कोशिका संरचना है, इन सभी में जो कोशिका संरचना है वो प्रोटीन का तंतु स्रावित करती है, एक प्रोटीन का तंतु स्रावित करती है, स्रावित करती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं कोलेजन, कोलेजन बोलते हैं, या फिर इसको हम क्या बोल सकते हैं, इलास्टिन, ठीक है, यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने का काम करती है बेसिकली ये जो कोलेजन है, ठीक है। ओके, चलो यहां तक समझ में आया सबको, क्लियर बिल्कुल है ना? चलो जी ठीक है, बहुत खुशी हुई जानकर क्लियर हो गया है। ओके, आगे बढ़ जाते हैं। चलो अब इनके प्रकार, अच्छा एक चीज और जान लो, यहाँ पे एक चीज और जान लेते हैं कि ये जो ये क्या करता है, जो कोलेजन होता है ये क्या करता है, ये जो उतक होते हैं, ठीक है, उतक को शक्ति देता है, शक्ति, और इसके साथ साथ लचीलापन, जो मैंने अभी फ्लेक्सिबिलिटी बोला ना, ठीक है, लचीलापन देता है, ठीक है, जो मैंने फ्लेक्सिबिलिटी बोला। ओके चलो, तो ये काम ये होता है। अब आ जाते हैं संयोजी ऊतकों के प्रकार के बारे में। हमने संयोजी ऊतक जान लिया कि बेसिकली क्या है, अब इसके प्रकार के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। हाँ, तो अगर मैं प्रकार के बारे में बोलूं तो भाई ये तीन तरीके की होती है, ठीक है, ये क्या है, तीन तरीके की है ये। पहला क्या है यहाँ पर, पहला है हमारा लचीला, लचीला संयोजी ऊतक, ठीक है, पहला हो गया लचीला संयोजी ऊतक, ठीक है जी, मान लिया हमने। दूसरा हो गया हमारे पास, क्या हो गया दूसरा, क्या हो गया दूसरा हमारे पास आ गया भाई सघन, सघन संयोजी ऊतक, ठीक है, दूसरा क्या हो गया, सघन संयोजी ऊतक। फिर तीसरा क्या आ जाएगा हमारे पास, विशिष्ट, विशिष्ट संयोजी ऊतक, ठीक है, ठीक है जी, ये आ गया हमारे पास। ओके, ये तीन तरीके के हो गए। अरे बाप रे, ठीक है, तो ये तीन तरीके के हो गए बेसिकली। चलो ठीक है, अब यहाँ पर अगर मैं लचीला संयोजी ऊतक की बात करती हूँ तो यहाँ पर ये क्या होते हैं भाई, फिर से ये दो प्रकारों में टूट जाते हैं, दो प्रकारों में ये टूट जाते हैं। कौन कौन से दो प्रकार हैं इसके भाई? एक तो वायवीय संयोजी ऊतक, ठीक है, और दूसरा क्या आ गया हमारा, वसीय संयोजी ऊतक, ठीक है। फिर से ये दो भागों में हमने बोला कि टूट गया है ये, ठीक है जी, ये दो भागों में आ गया। अब अगर मैं सघन संयोजी की बात करती हूँ तो भाई जो कोलेजन है, ठीक है, कोलेजन जो है किस क्रम में है, किस क्रम में व्यवस्थित है, उसके हिसाब से ये भी दो में आ जाता है, दो में डिवाइड हो गया। किसमें? पहला हो गया समांतर, ठीक है, समांतर या क्या बोला हमने, नियमित, ठीक है, समांतर या फिर नियमित। और दूसरा क्या आ गया, असमांतर या फिर अनियमित, असमांतर या फिर अनियमित, ठीक है। चलो ठीक है, ये भी दो में हो गया। फिर अगर विशिष्ट बोलते हैं यानी कि कुछ स्पेशल हो रहा है, यहाँ विशिष्ट आया है तो ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार। पहला यहाँ कर देते हैं, दूसरा यहाँ कर देते हैं, लो तीसरा यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। तो अगर मैं पहले की बात करती हूँ तो पहला हमारे पास क्या आता है, उपास्थि, ठीक है, उपास्थि यानी कि कार्टिलेज, ठीक। फिर दूसरा अगर बोलूं तो अस्थि, मतलब कि बोन्स हो गई यहाँ पर। और लास्ट में क्या आता है हमारे पास, रक्त यानी कि ब्लड, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीन भागों में ऐसे विभाजित हो जाती है, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ ये चार्ट आपको यहाँ पे समझ में आया होगा, बिल्कुल मत बोलना कि समझ में नहीं आया है, ठीक है, आ गया है चार्ट आपको समझ में। तो अगर मैं समांतर की बात करती हूँ तो समांतर मतलब इस तरीके से ये व्यवस्थित है, समांतर तरीके से, है ना, कि नियमित है, नियमित है यहाँ पर, यानी कि इसका एग्जाम्पल हम त्वचा में ले सकते नहीं, अच्छा एग्जाम्पल आगे समझाती हूँ, रुको, ठीक है। और अनियमित मतलब इस तरीके से, ऐसे कहीं भी हो सकता है ये, ठीक है। तो ये क्या है, समांतर इस तरीके से और असमांतर इस तरीके से यहाँ पर आएगा। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो प्रकार हैं इसके। तो पहले हम बात करते हैं भाई लचीले की, ठीक है। पहले हमारे पास क्या है, देखो लचीला संयोजी ऊतक, ठीक है। तो हम यहाँ बात करते हैं लचीला संयोजी ऊतक, ठीक है। पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। चलो जी, इसके बारे में हमने क्या बोला, ये दो प्रकार का है, है ना, यही बात करी अभी हमने। चलो दो प्रकार देखते हैं इसके, कौन कौन से थे इसके दो प्रकार। एक क्या है, वायवीय, है ना, वायवीय संयोजी ऊतक, संयोजी ऊतक, ठीक। और दूसरा क्या था हमारे पास, दूसरा था हमारे पास वसीय, है ना, वसीय संयोजी ऊतक, ठीक है। दूसरा क्या है, वसीय संयोजी ऊतक, ठीक है। ये दो तरीके के हमने बोला। अगर मैं वायवीय की बात करती हूँ तो यहाँ पर ये क्या है, ये उपकला ऊतक के नीचे होता है। ये कहाँ होता है, उपकला ऊतक के नीचे, ठीक है। कहाँ है ये, उपकला ऊतक के नीचे, यानी कि त्वचा के गर्तिका में, ठीक है। किसमें ये होता है, त्वचा के गर्तिका में, ठीक है। कहाँ मिलेगा आपको ये, त्वचा के गर्तिका में मिलेगा, ठीक है। चलो ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो महाभक्षाणु कोशिका होती हैं, महाभक्षाणु यानी कि हमारी WBC हो गई, भक्षाणु, है ना, हमारी WBC हो गई है। और दूसरी कौन सी आ गई हमारे पास, एवं मास्ट कोशिका, ठीक है। ये कहाँ होता है, मास्ट कोशिका में होता है या फिर किस में होता है, महाभक्षाणु यानी कि WBC में होता है। भक्षाणु गलत लिखा गया, ठीक है। चलो ठीक है, मान लेते हैं। अब यहाँ पर ये क्या करती है भाई, ये क्या किस लिए यूज में आता है, ये यूज में आता है भाई जो जीवाणु होते हैं या विषाणु बोलो, इनसे क्या करते हैं, इनसे रक्षा करते हैं या बचाते हैं, ठीक है। तो ये कोशिकाएं इसलिए काम में आती है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो जानी चाहिए, नहीं हुई है तो कोई बात नहीं, बता दो, मैं फिर से बता देती हूँ, लेकिन तब जब आप यहाँ पर पूरा ध्यान देंगे, ठीक है। चलो अगर मैं वसीय संयोजी की बात करती हूँ तो ये क्या है, जो जो अनुपयोगी, ठीक है, क्या जो अनुपयोगी, जो अनुपयोगी क्या है, पदार्थ है हमारे शरीर में, ठीक है, उसके क्या जमाव से, उसके जमाव से बनता है ये, या बनते हैं, ठीक है। ओके, इतनी बात क्लियर सबको है ना, इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है। थम्स अप दिखा दो ताकि मुझे समझ में आ जाए भाई कि हाँ हो गई है। थम्स अप दिखा दो। चलो आगे बढ़ जाते हैं। चलो थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं लिखने के लिए कि क्या लिखेंगे यहाँ पर, कि जो यहाँ पर क्या होता है, कोशिकाओं की जब हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर कोशिकाओं की जब हम बात कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर अगर कोशिकाओं की बात हो रही है तो यहाँ पर जो कोशिकाएं हैं एवं कोशिका एवं तंतु, अच्छा हाँ, कोशिका एवं तंतु, ठीक है, जब इसकी बात करते हैं तो वो क्या होते हैं, एक दूसरे से, ये जो कोशिका और तंतु है ये क्या है, एक दूसरे से अर्ध तरल जो होता है, ठीक है, कैसे, अर्ध तरल, अर्ध तरल आधारीय पदार्थ, आधारीय पदार्थ में शिथिलता से जुड़े हुए होते हैं। कैसे, शिथिलता, शिथिलता, शिथिलता से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है, होते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने क्या बताया था इसका एग्जाम्पल, हमारी जो त्वचा है यानी कि जो हमारी स्किन है उसके किस में होते हैं, अगर त्वचा की बात करते हैं तो कहाँ पे लिखे अच्छा इसको, चलो यही से समझा देते हैं। जैसे कि त्वचा की गर्तिका है ना, त्वचा की गर्तिका, त्वचा की गर्तिका ऊतक, इसका क्या है, एग्जाम्पल है, ठीक है, इसका क्या है, एग्जाम्पल है, ठीक है। उसके बाद क्या बोलेंगे हम यहाँ पे, इसके बाद हम क्या बोलेंगे भाई, अगर मैं वसा की बात करती हूँ, अगर मैं यहाँ पे वसा की बात करती हूँ, ठीक है, तो क्या है, जो वसीय ऊतक है, जो वसीय ऊतक है, ठीक है, वहां क्या हो रहा है, ये क्या है, दूसरा, पहला कौन सा हो गया हमारा, वायवीय, पहला कौन सा है हमारा, वायवीय है, ठीक है। दूसरा कौन सा है, दूसरा हमारा जो ये वसीय ऊतक है, ये क्या है, ये है हमारा शिथिल शिथिल संयोजी ऊतक, ठीक है। ये क्या है? शिथिल संयोजी ऊतक है, ठीक है। पहला शिथिल ऊतक कौन सा हो गया हमारा? पहला वायवीय हो गया है, ये वाला जो लिखा है, और दूसरा क्या है? वसीय, ठीक है। वायवीय है पहला, ये रहा वायवीय ऊतक, ठीक है। और दूसरा क्या है? दूसरा शिथिल संयोजी ऊतक कौन सा है? वसीय, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो मुख्यतः त्वचा के नीचे होता है, ये जो है वसीय ऊतक, ये कहाँ होता है? त्वचा के नीचे होता है, नीचे होता है, ठीक है। अब इस ऊतक की जो कोशिका होती है, अगर मैं इस ऊतक की बात करती हूँ तो इसकी जो कोशिका है, ठीक है, इसकी क्या है, जो कोशिका है वो क्या है? हाँ, इसकी जो कोशिका है वो वसा संग्रहण के लिए विशिष्ट होती है। कोशिका वसा यानी कि फैट, संग्रहण यानी कि इकट्ठा करना के लिए विशिष्ट होती है, विशिष्ट यानी कि स्पेशल होती है, विशिष्ट होती है, ठीक है। जो कि कैसे बनता है? जो भोजन का पदार्थ होता है, ठीक है, जो भोजन के जो पदार्थ प्रयोग में नहीं आते हैं, भोजन के पदार्थ जो प्रयोग में नहीं आते हैं, नहीं आते हैं, वो क्या करते हैं? वो वसा के रूप में इकट्ठा हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं। वो क्या होते हैं? वो वसा के रूप में क्या हो जाते हैं? परिवर्तित हो जाते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है, यहां पर, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई है, ये दोनों चीजें अच्छे से समझ लो, है ना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, चलो अब हम बात करते हैं, पहला हमारे पास क्या था, देखो यहाँ पर वायवीय, ठीक है, पहला था लचीला संयोजी ऊतक, ठीक। दूसरा हमारे पास क्या था? सघन, हमने इसको क्लियर कर लिया पूरा। अब हमारे पास आता है सघन संयोजी ऊतक, ठीक है। चलो इसके बारे में बात करते हैं थोड़ा सा। सघन संयोजी ऊतक के बारे में चलो बात करते हैं थोड़ी सी, ठीक है। लचीले के बारे में तो हमने बहुत सारी बातें कर ली हैं, ठीक है। अब सघन के बारे में बात करते हैं। तो अगर मैं सघन के बारे में बात करती हूँ तो हमने क्या बोला था कि जो कोलेजन है, ठीक है, वो किस प्रकार से व्यवस्थित है, व्यवस्थित है। इसके आधार पर ये दो तरीके का है, इसके आधार पर ये दो तरीके का है, ठीक है। तो पहला क्या बताया था? नियमित। हाँ, पहला क्या था? नियमित, नियमित, या फिर जिसको हमने क्या बोला, जिसको हमने क्या बोला, समांतर भी बोला है ना, समांतर, ठीक है। पहला ये आ गया हमारे पास, ठीक है। दूसरा क्या बोला? अनियमित, ठीक है, अनियमित हो गया, या फिर क्या हो गया, असमांतर, ठीक है, ओके, ये दो हो गए। अब अगर मैंने नियमित के बारे में बोला था तो ये कहा था कैसे होते हैं ये, इस तरीके से, ऐसे, ये नियमित प्रकार से हैं। और अनियमित होंगे, यहाँ हो सकते हैं, यहाँ हो सकते हैं, यहाँ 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 यहाँ, मतलब किसी भी प्रकार से हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है? कोलेजन तंतु, कोलेजन तंतु है ये, ठीक है। क्या है ये? कोलेजन तंतु। हमने क्या बोला, ये जो कोलेजन तंतु है इसके आधार पर कि ये कैसे व्यवस्थित है, ये दो प्रकार से हैं, एक नियमित एक अनियमित, ठीक है। नियमित में देखो एक लाइन से आ रहे हैं ये बिल्कुल, अनियमित में कैसे भी इधर उधर पड़े हैं, बिल्कुल कोई टेंशन ही नहीं है किसी चीज की, ठीक है। ओके, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करती हूँ तो कंडराएं आते हैं इसके साथ, ठीक है, जिसको हम टेंडन बोलते हैं, टेंडन, ठीक है। और ये कहाँ मिलते हैं आपको? ये जो आपके बाइसेप्स होते हैं, ठीक है, ये आपके बाइसेप्स में मिलते हैं, ठीक है, और थाइस में मिल जाते हैं। और दूसरा क्या आ गया हमारे पास? दूसरा स्नायु आ गया। स्नायु क्या होता है? लिगामेंट। लिगामेंट कहाँ मिलते हैं भाई? बोन्स में, है ना, ठीक है जी। तो अगर हम इसकी कंडराएं यानी कि टेंडन की बात करते हैं तो ये क्या करते हैं, ये जो मांसपेशी होती है, ठीक है, हमारी मसल्स होती है, उनको क्या हड्डियों से, हमारी अस्थि से जोड़ते हैं, ठीक है, ये जो होते हैं। और जो लीगामेंट है यानी कि स्नायु है, ये हड्डी से हड्डी को जोड़ते हैं, बोन से बोन को जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है। तो दोनों अपने अपने अलग रूप में कि भैया ये जो कंडराएं हैं ये मसल को, ठीक है, यानी कि जो हमारी मांसपेशियां हैं उसको किससे जोड़ रहे हैं? हड्डियों से जोड़ रहे हैं, बोन्स के साथ जोड़ रहे हैं, अस्थि से जोड़ रहे हैं। और जो स्नायु है वो क्या कर रहे हैं, ये अस्थि से अस्थि को जोड़ रहे हैं, यानी कि बोन से बोन को जोड़ रहे हैं, ठीक है, ठीक है। अब इसकी अगर मैं बात करूँ ये कहाँ मिलती है, तो ये भाई त्वचा के कोलेजन में मिलती है, ठीक है, त्वचा के कोलेजन में मिलती है ये। इतनी बात क्लियर सबको, है ना? चलो, तो इनमें तंतु और तंतु कोशिकाएं जो होती हैं, इनमें तंतु और तंतु कोशिकाएं, इनमें जो तंतु और तंतु की कोशिकाएं होती हैं वो क्या होती हैं? दृढ़ता से व्यवस्थित होती हैं, ठीक है। क्या होती हैं? दृढ़ता से व्यवस्थित होती हैं, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है, यहां पर जो अभिविन्यास के आधार पर, ठीक है, यहां पर अभिविन्यास के आधार पर तंतु तथा तंतु कोरक, तंतु तथा तंतु कोरक सघन संयोजी ऊतक को, सघन संयोजी ऊतक को नियमित और अनियमित, नियमित और अनियमित किसमें? नियमित और अनियमित संयोजी ऊतक में, सघन संयोजी ऊतक, सघन यहाँ ब्रैकेट में लिख देती हूँ, छूट गया है, में क्या करते हैं? विभाजित करते हैं, विभाजित करते हैं, ठीक है। क्लियर इतना? तो चलो देख लेते हैं भाई इसमें क्या क्या हमने बोला था। अगर हम कंडराएं की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर कंडराएं आ गया था पहले, कंडराएं, ठीक है। कंडराएं क्या थे भाई हमारे? टेंडन। तो ये क्या करती है? ये कंकाल पेशी जो होती है, कंकाल पेशी को किससे जोड़ती है? कंकाल पेशी को अस्थि से, अस्थि से जोड़ती है, ठीक है। फिर अगर मैं स्नायु की बात करती हूँ, अगर मैं स्नायु की बात करती हूँ यानी कि जो लीगामेंट है, लीगामेंट ये क्या काम करती है? मैंने कहा था ये बोन से बोन को जोड़ती है, है ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? ये अस्थि से अस्थि को, अस्थि से अस्थि को जोड़ता है, ठीक है, ये कर रहा है अस्थि से अस्थि को जोड़ता है। चलो समझ में आ गया। अब जो कोलेजन तंतु का गुच्छा होता है ना, यहाँ पर कोलेजन तंतु का गुच्छा कंडराओं को क्या करता है, जो कोलेजन तंतु का गुच्छा है वो क्या काम करता है, वो क्या करता है, जो क्या है कंडराओं को क्या कर रहा है, प्रतिरोधी, कंडराओं को क्या कर रहा है, प्रतिरोधी क्षमता प्रदान कर रहा है। क्षमता यानी कि ताकत दे रहा है उसको, क्षमता प्रदान करता है, ठीक है। इसका मतलब कह सकते हैं कि भाई टूटने से भी बचा रहा है, टूटने से बचाता है, बचाता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको कि भाई इसका रोल क्या है कि ये जो कोलेजन तंतु का गुच्छा जो होता है ये क्या काम करता है, कंडराएं जो होती हैं उनको प्रतिरोधी क्षमता प्रदान करता है कि भाई किसी भी तरीके से ये टूट ना सके। क्लियर इतना? ठीक है, चलो अब यहाँ क्या होता है, जो सघन नियमित ऊतक है, ठीक है, यहाँ पर सघन नियमित ऊतक है, ठीक है, ये क्या है, ये लचीली स्नायु में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं ये? लचीली स्नायु में पाए जाते हैं, लचीली स्नायु में पाया जाता है ये, ठीक है। फिर अगर हम अनियमित की बात करते हैं कि भाई सघन अनियमित ऊतक की अगर बात करते हैं तो ये कहाँ पाया जाता है, ये है तो ये जो है सघन अनियमित क्या बोलते हैं, अनियमित में तंतु तथा तंतु कोरक होते हैं। इसमें क्या होते हैं, इसमें तंतु तथा तंतु कोरक होते हैं। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो अभिविन्यास है, इस पेन ने तो जान ले ली सही में, यहाँ पर जो अभिविन्यास है वो क्या है, अलग होता है, ठीक है, अलग अलग होता है, ठीक है। अब ये कहाँ पाया जा रहा है, ये कहाँ पाया जा रहा है, ये पाया जा रहा है भाई कहाँ, त्वचा में, त्वचा में पाया जाता है, ठीक है।
ओके, अरे बाप रे, अभी नहीं भाई, अभी हमको और लिखना है। त्वचा में पाया जाता है, ठीक है। उपास्थि, अस्थि एवं रक्त क्या है? अच्छा चलो यहाँ पे क्या करते हैं, एक पेज और जोड़ लेते हैं, कीप करते हैं इसको। कौन सा पेज खाली है उसको यहाँ ले आते हैं, लो इसको यहाँ ले आते हैं, है ना। अब शुरू कर देते हैं। तो हमें पता है कि जो उपास्थि है, ठीक है, जो उपास्थि है, अस्थि है, चलो यहीं पे लिख देते हैं इसको। तो अभी जो उपास्थि, अस्थि, ठीक है, और क्या है, रक्त, ये क्या है, विशेष, क्या है ये, विशेष प्रकार के संयोजी ऊतक हैं, ठीक है। तो यहां पर हमने क्या है भाई, संयोजी ऊतक, यहाँ पर जो है इसका हमने क्या कंप्लीट कर लिया है, संयोजी हमने ये कंप्लीट कर लिया यहाँ पे, ठीक है। अब तीसरा हमारे पास क्या आता है, विशिष्ट। यहाँ पे सघन कंप्लीट कर लिया हमने, अब क्या है हमारे पास, विशिष्ट आया। थोड़ा सा विशिष्ट के बारे में जानते हैं, ठीक है। विशिष्ट क्या, विशिष्ट संयोजी ऊतक, ठीक है, विशिष्ट संयोजी ऊतक के बारे में बात करते हैं। तो हमने कहा था ये तीन प्रकार के होते हैं, उपास्थि, अस्थि और रक्त, ठीक है, तीन प्रकार के होते हैं ये, ठीक है। पहला आ गया उपास्थि, ठीक है, दूसरा क्या आ गया हमारे पास, अस्थि, ठीक है, और चौथा तीसरा क्या आया, रक्त। ओके, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, अगर मैं उपास्थि की बात करती हूँ तो ये हमें कहाँ देखने को मिल जाएगा, ये जो मतलब उपास्थि क्या है, जो नाजुक होते हैं, जो कोमल होते हैं ऊतक, यहाँ पर उनकी बात हो रही है। तो ये जो क्या नवजात शिशु होते हैं ना, नवजात शिशु हो गए, ठीक है, उनमें देखने को मिल जाते हैं आसानी से, क्योंकि उनकी हड्डियां, उनकी मसल्स क्या होती है, बहुत नाजुक होती है, बहुत कोमल होती है, ठीक है। लेकिन अगर हम अस्थि की बात करते हैं तो ये किसमें मिलती है भाई, ये कठोर भाग है, है ना, ये तो क्या है, कठोर भाग होता है। किसमें देखने को मिलेगा ये, जो पूरा शरीर है मानव का, पूरा शरीर ही क्या है भाई, वहां पे ये अस्थि से बना हुआ है, यानी बोन से बना हुआ है, जो कठोर भाग है। और किससे बना हुआ है ये, कैल्शियम से बना हुआ है। किससे बना है ये, कैल्शियम से बना हुआ है। ये क्या करता है, ये सपोर्ट करता है, यानी कि यांत्रिक सहारा देता है, है ना।
यांत्रिक सहारा प्रदान करता है ये, ठीक है ना। ठीक है। अब रक्त आ गया, तो रक्त क्या है भैया? रक्त यानी कि ब्लड है, है ना। तो ब्लड में क्या क्या आ जाता है हमारे पास? आरबीसी आ गया, रेड ब्लड सेल्स यानी कि लाल रक्त कोशिका, डब्ल्यूबीसी आ गया हमारे पास, व्हाइट ब्लड सेल यानी श्वेत रक्त कोशिका, प्लेटलेट्स आ जाते हैं, प्लेटलेट्स, ठीक है। और क्या आ जाते हैं? प्लाज्मा आ जाता है हमारा। और ये सारा का सारा क्या काम करता है? रक्त परिसंचरण का काम करता है ये, है ना, परिसंचरण का काम करता है, ठीक है। तो अब मुझे बताओ, यहाँ तक आप सभी को क्लियर हो गया कि एक्चुअली में हम लोग क्या बातें कर रहे हैं अभी तक? मुझे नहीं लगता कि इसको समझने में बिल्कुल भी दिक्कत हुई होगी यहाँ तक आपको, है। चलो फटाफट से थम्स अप करके दिखाओ ताकि मुझे पता चले कि यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है आपको और समझ में आ गया है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। हाँ, इससे आगे हम अपनी अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो अभी मैं जाती हूँ और अगली क्लास में आती हूँ, तब तक इसको रिवाइज करते रहो, पढ़ते रहो, और चलो टाटा।